सो आज का फर्स्ट वर्ड है दूल्हा। दूल्हे को हम English में बोलते हैं ग्रूम। ग्रूम मीन्स होता है दूल्हा। नेक्स्ट वर्ड है दुल्हन। दुल्हन को हम English में बोलते हैं ब्राइड। ब्राइड मीन्स होता है दुल्हन। नेक्स्ट वर्ड है सुहागरात। सुहागरात को हम English में बोलते हैं nuptial night. Nuptial night means होता है सुहागरात। नेक्स्ट वर्ड है बारात। बारात को हम English में बोलते हैं wedding procession. Wedding procession means होता है बारात। नेक्स्ट वर्ड है बाराती। बाराती को हम English में बोलते हैं wedding guest. Wedding guest means होता है बाराती। नेक्स्ट वर्ड है शादी की रस्में। शादी की रस्मों को हम English में बोलते हैं wedding rites. Wedding rites means होता है शादी की रस्में। नेक्स्ट वर्ड है सगाई या फिर मगनी। सगाई या मगनी को हम English में बोलते हैं इंगेजमेंट। इंगेजमेंट मीन्स होता है सगाई या मगनी। नेक्स्ट वर्ड है मंगेतर। मंगेतर को हम English में बोलते हैं फियांसी। फियांसी मीन्स होता है मंगेतर। नेक्स्ट वर्ड है शादी। शादी को हम English में बोलते हैं marriage. Marriage मीन्स होता है शादी। नेक्स्ट वर्ड है शादी करना। शादी करने को हम English में बोलते हैं मैरी, या फिर आप इसे बोल सकते हैं गेट मैरिड। मैरी या फिर गेट मैरिड मीन्स होता है शादी करना। नेक्स्ट वर्ड है मंडप। मंडप को हम English में बोलते हैं कैनोपी। कैनोपी मीन्स होता है मंडप। नेक्स्ट वर्ड है पंडाल। पंडाल को हम English में बोलते हैं मॉर्की। मॉर्की मीन्स होता है पंडाल। नेक्स्ट वर्ड है माला। माला को हम English में बोलते हैं गारलैंड। गारलैंड मीन्स होता है माला। नेक्स्ट वर्ड है बिचौलिया। बिचौलिए को हम English में बोलते हैं match maker. Match maker means होता है बिचौलिया। नेक्स्ट वर्ड है मंगलसूत्र। मंगलसूत्र को हम English में बोलते हैं nuptial chain. Nuptial chain means होता है मंगलसूत्र। नेक्स्ट वर्ड है सिंदूर। सिंदूर को हम English में बोलते हैं बर्मिलियन। बर्मिलियन मीन्स होता है सिंदूर। नेक्स्ट वर्ड है सात फेरे। सात फेरों को हम English में बोलते हैं seven vows. Seven vows means होता है सात फेरे। नेक्स्ट वर्ड है सात वचन। सात वचन को हम English में बोलते हैं seven words. Seven words means होता है सात वचन। नेक्स्ट वर्ड है सेहरा। सेहरा को हम English में बोलते हैं रीठ। रीठ मीन्स होता है सेहरा। नेक्स्ट वर्ड है शादी के पोशाक। शादी के पोशाक को हम English में बोलते हैं wedding outfit. Wedding outfit means होता है शादी के पोशाक। नेक्स्ट वर्ड।
हार श्रृंगार। हार श्रृंगार को हम English में बोलते हैं ऑर्नामेंटेशन। ऑर्नामेंटेशन मीन्स होता है हार श्रृंगार। नेक्स्ट वर्ड है शादी योग्य। शादी योग को हम English में बोलते हैं मैरिजेबल। मैरिजेबल मीन्स होता है शादी योग्य। नेक्स्ट वर्ड है नाबालिग। नाबालिग को हम English में बोलते हैं अनमैरिजेबल। अनमैरिजेबल मीन्स होता है नाबालिग। नेक्स्ट वर्ड है चूड़ियाँ। चूड़ियों को हम English में बोलते हैं बैंगल्स। बैंगल्स मीन्स होता है चूड़ियाँ। नेक्स्ट वर्ड है होने वाला पति। होने वाले पति को English में बोलते हैं would be husband. Would be husband means होता है होने वाला पति। नेक्स्ट वर्ड है होने वाली पत्नी। होने वाली पत्नी को English में बोलते हैं would be wife. Would be wife means होता है होने वाली पत्नी। नेक्स्ट वर्ड है पति पत्नी। पति पत्नी को English में बोलते हैं स्पाउस। स्पाउस मीन्स होता है पति पत्नी। नेक्स्ट वर्ड है अर्धांगिनी। अर्धांगिनी को English में बोलते हैं better half. Better half means होता है अर्धांगिनी। नेक्स्ट वर्ड है दावत। दावत को हम English में बोलते हैं फीस्ट। फीस्ट मीन्स होता है दावत। नेक्स्ट वर्ड है दो अलग जाति की शादी। दो अलग जाति की शादी को हम English में बोलते हैं intercaste marriage. Intercaste marriage means होता है दो अलग जाति की शादी। नेक्स्ट वर्ड है शादीशुदा। शादीशुदा को हम English में बोलते हैं मैरिड। मैरिड मीन्स होता है शादीशुदा। नेक्स्ट वर्ड है अविवाहित। अविवाहित को हम English में बोलते हैं अनमैरिड। अनमैरिड मीन्स होता है अविवाहित। नेक्स्ट वर्ड है विवाह संबंधी। विवाह संबंधी को हम English में बोलते हैं मैट्रिमोनियल। मैट्रिमोनियल मीन्स होता है विवाह संबंधी। नेक्स्ट वर्ड है डोली या फिर पालकी। डोली या पालकी को हम English में बोलते हैं पैलेंक्वीन। पैलेंक्वीन मीन्स होता है डोली या फिर पालकी। नेक्स्ट वर्ड है घर जमाई। घर जमाई को हम English में बोलते हैं resident son in law. Resident son in law means होता है घर जमाई। नेक्स्ट वर्ड है कन्यादान करना। कन्यादान करने को English में बोलते हैं give away. Give away means होता है कन्यादान करना। नेक्स्ट वर्ड है मायका। मायके को हम English में बोलते हैं maternal house. Maternal house means होता है मायका। नेक्स्ट वर्ड है ससुराल। ससुराल को हम English में बोलते हैं in laws house. In laws house means होता है ससुराल। नेक्स्ट वर्ड है जूता चुराई की रस्म। जूता चुराई की रस्म को हम English में बोलते हैं shoe stealing ceremony. Shoe stealing ceremony means होता है जूता चुराई की रस्म। आज का लास्ट वर्ड है विदाई। विदाई को हम English में बोलते हैं फेयरवेल। फेयरवेल मीन्स होता है विदाई।
ये दोनों आज के क्विज हैं, लिखकर बताइए कमेंट सेक्शन में अपने जवाब। और जाने से पहले वीडियो को लाइक शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।